नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग NCRT 11 क्लास की फिजिकल जोग्रफी किताब चल रही है इस पर्टिकुलर वीडियो में ड्यू फ्रॉस्ट और आपका फॉग और मिस्ट क्या होता है इन सब चीजों को समझने की कोशिश करेंगे बड़ा सिंपल सा फिनॉमिना है कोल मिला के कंडनसेशन यानि की वाटर वैपर का वाटर ड्रॉपलेट्स में पहुचना और कंडनसेशन के बाद प्रेसिपिटेशन अभी प्रेसिपिटेशन वाला कंसिप्ट तो देखे रेनफॉल में आएगा ठीक है उससे पहले हमको क्लाउट्स देखने पड़ेंगे लेकिन ये जो ड्यू है ये जो फ्रॉस्ट है ये जो फॉग है ये मिस्ट है ये क्लाउट्स है ये क्या है ये सब किस चीज के तरीके हैं ये सब मैनिफेस्टेशन है जब air के अंदर जो water vapor होता है वो water vapor liquid के form में या snow के form में convert होता है तो बस ये उसी चीज़ के manifestation है और कुछ नहीं है सबसे पहले समझते हैं dew को बहुत कम समय लगे का ज़्यादा कुछ देखे इसमें है नहीं हाँ आपको कुछ photos दिखानी पड़ेंगी फोटो से चीज़ें थोड़ी क्लिर हो जाती है मैं ठीओरी पड़ देता हूँ वन दा मॉस्टर इस दिपोसिते इन फॉर्म अवाटर दोपलेट अन पूलर सर्फेसे अव सॉलिड अप्जेट रदर देन नीकुलिए इन एर अबव दे शर्फेसे अच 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 बोला जारहा है एक एक लाएं समझाता हूँ बही देखे जब हवा के अंदर मॉस्टर है वो मॉस्चर मतलब वाटर वेपर पानी में बदल जाए बट वो पानी में बदल के हवा में न टंगे एक चीज़ होती हवा में तैरते रहना तो हवा में तैरते रहने का एक एक ग्जामपल आपका क्लाउड है fog mist यहाँ पर भी जो water droplets हैं वो हवा में तैर रही है वो कैसे तैर रही है वो मैं fog mist में अभी आपको बता हूँगा लेकिन dew में क्या हो रहा है dew में भाई किसी एक particular surface के उपर बैठ गई है आपका dew जैसे for example अगर आप यहाँ पर इस particular photo को देखे तो यहाँ पर आपको grass दिख रही है ठीकिन अब इस grass की पत्तियों पर आपको पानी की droplets नज़रा रही है यह क्या है dew है तो यह पानी की droplets पहले कहा थी यह moisture के form में थी हवा के अंदर लेकिन जब हवा ने moisture छोड़ दिया तो यह इस घास की पत्तियों के ऊपर सेटल हो गई इसको क्या आपने बोला इसको आपने बोला dew same goes for this image इसमें भी आपको नज़रा रहा है कि एक plant की पत्तियों के ऊपर यहाँ पर आपको पानी की droplets नज़रा रही है यह क्या है यह actually में आपकी dew है समझ गए तो यही है जिसमें से एक plant leaves है तो plant leaves के ऊपर भी बैठ सकती है जो पत्थर वगरा रॉक्स वगरा पड़ रहते है स्टून उनके ऊपर भी बैठ सकती है grass blades के ऊपर भी बैठ सकती है grass blades आप समझ सकते है edge हो गई आपकी प्लांट की है पत्ती की तो इन सब चीजों के ओपर ये जो water droplets है ये वैड़ जाती है तो ये आपकी बन गई dew मतलब किसी एक particular surface पे बन रही है ठीक है भई तो आपको ये तो simple समझ में आ गया कि हवा के अंदर जो moisture था वो moisture पाने में कनवर्ट हो गया किसी particular surface के ओपर कनवर्ट हुआ तो बन गई अपकी dew आइडिल कंडिशन क्या है dew बनने की तो सबसे पहले आइडिल कंडिशन है clear sky और calm air देखे हवा ना चल रही हो हवा एकदम शान तो हवा नहीं चल रही होनी चाहिए ये एक आइडिल कंडिशन है sky एकदम clear हो बिल्कुल clear sky हो तो आप कह सकते हो कि भाई dew बनेगी high relative humidity अब देखे हाई relative humidity तो but obvious है क्यों चुकि relative humidity high होगी मतलब कि उस particular हवा की moisture पकड़ने की जो ताकत है वो कम है जितनी जादा already humidity है उतनी ही और moisture पकड़ने की ताकत उस हवा के अंदर कम है तो और moisture दोगे तो कभी न कभी वो पानी छोड़ देगी और next है cold and long nights कि भाई रात हुई तो रात में temperature काफी गड़ गया अब जब रात में temperature गर गया तो आपको पता है कि temperature के साथ हवा की तो moisture पकड़ने की ताकत होती है वो बढ़ती है अब जब हवा का temperature ही गिर गया तो जब हवा का temperature गर जाएगा तो जो dew point होता है न उस particular temperature पर जो saturation की limit होती है वो जल्दी आ जाती है हवा की तो वो पानी छोड़ने लगती है तो यह सब mechanism है आपका dew बनने का अच्छा dew बनने का जो सबसे बड़ी condition है वो यह है कि इस नेसेसरी देट देट ड्यू पॉइंट इस अबव दा फ्रीजिंग पॉइंट फ्रीजिंग पॉइंट क्या है तो पानी का तो 0 degree centigrade या 0 degree centigrade से नीचे चले जब माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन पे तो वह बरफ जम जाती है तो भाई एकर आप फ्रीजिंग पॉइंट पे उपर हो ठीक है ना तो फ्रीजिंग पॉइंट पे उपर हो तो जब आपकी हवा moisture छोड़ेगी तो वह सीधे बरफ नहीं बनेगा sublimation सीधे सीधे नहीं होगा पहले वह पानी बनेगा अब देखे 0 degree हो गया तो आपको पता है कि एक बार 10-15 साल पहले की बात है लखनों में 0 degree temperature हो गया था तो मतलब नलों में पानी तक जम गया था मतलब कि 0 degree temperature पर या थोड़ा सा भी नीचे गया तो पानी पूरा जम जाएगा बरफ बन जाएगा ठीक है तो अब freezing point के उपर तो आपको होना पड़ेगा ना चुकि dew में water droplets बन रही है अब एट्मॉसफेर में water droplets तो तब बनेगी ना जब water droplets बनने रहा है condition हो भी condition अगर negative एस सब freezing temperatures है 0 degree centigrade या minus बने उससे नीचे चला गया temperature तो तो सीधे बरफ बन जाएगी snow बन जाएगी, ice बन जाएगी इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि freezing point के उपर होना चाहिए temperature अगर आपको dew बनानी है चुकि temperature freezing point के नीचे चला गया तब क्या बनेगा? तब frost बनेगा अब देखते हैं frost क्या होता है frost बनता है cold surfaces पे when condensation takes place below freezing point 0 degree centigrade तो भाई जब हवा ने अपना moisture छोड़ा freezing point के उपर तब बनी dew और जब हवा ने अपना moisture छोड़ा freezing point के नीचे तब बना frost अब देखें freezing point के उपर आपका fog और mist भी बनता है उस पर हम थोड़ी देर में आ रहे है लेकिन fog और mist जब बनता है वहाँ पे surface कुछ और होती है dew में surface कुछ और थी लेकिन जब आप freezing point के नीचे पहुँच जाते हो तो जब आप freezing point के नीचे पहुँचोगे चले जाओ यहां से काम करो flight पकड़ो जाओ आप यह नूर सुल्तान एरपोर्ट जो आपका कजाकिस्तान की capital है या फिर आप Almaty चले जाओ आपके शहर कजाकिस्तान जब आप वहाँ पहुचोगे तो दिसंबर दिसंबर के समय पे जाओगे तो बिलकुल जब मैं गया था minus 8 degree temperature था वाँ पे minus 8 degree अब उस particular temperature पे surprising temperature है ठीक है सब कुछ बरफ है हवा चल रही होगी हवा तो वहाँ पे भी चल रही है बिलकुल आइसी विंट्स चलती है इसा बरफ का थपड़ा लगे गा इसा लगेगा जम गए अब उस हवा के अंदर भी moisture होता है यह याद रखेगा उस हवा के अंदर भी moisture होता है उस हवा का भी अपना due point आता है और जब वो हवा अपना moisture छोड़ेगी तो वो पानी की form में नहीं छोड़ेगी वो सीधे frost, सीधे बरफ की form में छोड़ेगी बस यही फर्क है, तो frost मतलब कि moisture छूटा, पानी छूटा हवा से, तो सीधे आपका sub-zero freezing temperature ने छूटा, तो सीधे बरफ में convert होगा ना, तो एकदम बरफ में convert हो गया, ठीक है, तो इसको आप बोलते हो frost, got it, तो यहाँ पेडों के ऊपर आपको यह जो हवा बह रही होगी, वो आइस सनो के फ़रमें, पेडे के ऊपर जमा हो जाएगा, तो that will become frost, देख यह बोला, the dew point is at or below the freezing point, मतलब dew point freezing point के बिलो है, मतलब हवा, सब freezing temperatures पे बह रही है, लेकिन अब तक उसने पना moisture नहीं छोड़ा है, लेकिन जब अब freezing temperatures पे अपना moisture छोड़ेगी, तो वो जो आपकी moisture चूटेगा वो बरफ के फॉर्म में चूटेगा फिर देखें क्या लेखा हुआ है the excess moisture is deposited in the form of minute ice crystals instead of water droplets तो बस simple है frost में जादा कुछ देखें बचाने के लिए नहीं है जब dew point आपका पहुंचा freezing point के नीचे तब आपका बन गया frost next बात करते हैं कि इसकी fog की और mist की what is fog in mist तो इसकी ठीरी पढ़ते हैं when the temperature of an air mass containing a large quantity of water vapor falls all of a sudden condensation takes place within itself on fine dust particles तो भाई एक बहुत बड़ा air mass है air का parcel है जब उस air का parcel का temperature एकदम से गिरा जब उस air के parcel का temperature एकदम से गिरा तो उसमें एकदम से आप देखोगे कि condensation होगा अब ये जो condensation होगा ये उचाई वाला condensation नहीं है जिस process के दुरू clouds बन रहे थे वो वाला condensation नहीं है या फिर मैंने जो पहले से आपको phenomenon समझाता हो रहा हू और इस condensation के बाद किस प्रकार की conditions बनती है नजरा आती है तो कुछ इस प्रकार की आपको conditions बनती नजरा आती है ये क्या है ये Fog है अगर आप UP भिहार राजस्थान वे तो खरकम है मध्ध परदेश इस साइड पे रहते हो तो ठंड के महीने में इस प्रकार का Fog आपको कि दिखता है लेकिन पआड़ों में अक्सरक्षमिस्ट होती है ये एक अग्जाम्पिल आप का मिस्ट का दिस बिसिसक्ली मिस्ट क्या फ़र्क के फॉग और मिस्ट organisation मिस्ट का इसका में विसिबिलिटी जो है वो थोड़ी वह मिल्न सतू में उसके बारे बात करता हूँ, तो यहाँ पर actually में हुआ क्या, इसमें हुआ यह कि हवा में जो नमी थी, वो नमी settle down कर गई, अब वो settle down करी हुई आपको हवा में दिख रही है, ठीक हवा में जो दुन्द आपको दिख रही है ना, यह actually में दुन्द नहीं है, यह water droplets लेकिन यह water droplets कहां टंगी हैं तो आपको पता है कि किदने सारे dust particles होते हैं हमारे atmosphere में जैसा कि आपको पहले भी NCRT में experiment करके दिखाया था कि बिल्कुल बंद कमरे में एक छोटा सा बिल्कुल धूप में opening सी खोल लीजे तो आपको बहुत सारे dust particles नजर आएंगे बिल्कुल अंदेहरे में एक पान एक रोशनी किरन मारी है तो आपको बहुत सारे dust particles नजर आएंगे उन्ही dust particle के ओपर यह moisture बाट जाता है यह moisture क्यों बाट जाता है तो simple के समय पे क्या हुआ कि जो एर में moisture था वो moisture water droplets में जो moisture था वो water droplets के form में dust particle के ओपर चिपक गया अब dust particle के ओपर उतने minute form में चिपका कि आपको कुछ इस प्रकार से नजर आ रहा है Actually fog और mist दोनों एक ही प्रकार से बंते हैं यहाँ पर आपको fog नजर आ रहा है और यहाँ पर map को mist नजर आ रही इसमें जादा फरक आपको नजर नहीं आएगा fog ज्यादा dense होता है तो fog में visibility कम होती है mist थोड़ी कम dense होती है mist में visibility ज्यादा होती है मतलब fog में जो concentration होगा आपका moisture का वो थोड़ा ज्यादा होगा तो आपको दूर तक देखेगा नी mist में जो concentration होगा moisture का थोड़ा कम होगा तो आपको थोड़ा दूर तक भी देख जाएगा ठीक है तो यहाँ पर देखी क्या लिखा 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 है So the fog is a cloud with its base at or very near to the ground Because of the fog and mist the visibility becomes poor to zero In urban and industrial center smoke provides plenty of nuclei which helps the formation of fog and mist Such a condition when fog is mixed with smoke is described as smog अभी fog mist से ही शुटकारा नहीं पाये थे कि आपका smog आ गया देखे, सबसे पहले स्मोग पर जाने से पहले एक और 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 देख लेते हैं mist or fog का नहीं तो फिर थोड़ा confusion है नहीं का बेमिसल अपका तो पहले mist or fog कुटे करते हैं The only difference between mist and fog is that mist contains more moisture than the fog In mist, each nuclei contains a thicker level of moisture Mists are frequent over mountains as the rising warm air up the slopes meet a cold surface Fogs are drier than mist and they are prevalent where warm currents of air comes in contact with cold currents Fogs are mini clots in which condensation takes place around nuclei provided by dust, smoke and salt particles The only difference between mist and fog is that mist contains more moisture than fog I have told you that fog is more dense than fog I have told you that fog is more dense than fog So it is more dense than it does not mean that it has more water particles or less water vapor So if you ask that fog and mist If it is more moisture than it is, mist has more moisture than it is mist has more moisture than it is Fog and mist in comparison mist is more moisture than it is But fog is dense And fog is dense And fog and mist If it is more moisture than it is And so it is more moisture than it is Okay, some things will be clear और मिस्ट के बारे मुंपार माउन्टेंज माउन्टेंज के उपर मिस्ट फीक्रड है मॉपको नियू प्रकार का मिनी क्लाउड जिसमें ड़स्ट पा टिकल के ऊपर आपका condensation हुआ है dust particle कभी-कभी समुंदर के उपर जब fog बनेगा तो salt particle आपको पता है कि समुंदर salt water है तो salt particle उसके समुंदर के उपर वाले surface पे आपको मिलेंगे तो उन salt particles के उपर भी कभी-कभी condensation हो जाता है तो समुंदर के देंसे Fog में Visibility कम है, Mist में Visibility जादा है, Mist में Monster जादा है, Fog में Monster कम है, Mist एकदम से बनती है, मतलब पहाड़ों में ज्यादा बनती है, तो एकदम से हवा का Temperature बिल्कुल ही गिर जाए, तो भाई आपका Mist बन जाती है, Mist ज्यादा लंबे समय तक नहीं टिकती है, Fog थोड़े लं हवा उपर की तरफ उठ रही है, और एकदम से किसी ठंडी सतय काने से बिल्कुल ही ठंडी हो गई, तो वहाँ पर Mist मन जाती है, तो आप Fog Mist हमने देख लिया, इनके Difference को समझा, अब समझने कोशिश करते हैं कि स्मॉग क्या है, तो स्मॉग का बहुत सिंपल लॉजिक है, आ आपको स्मॉग समझ में आ जाएगा, चाइना के शेर की फोटो है, और आपको कुछ काला-काला दुंदला-दुंदला दिख रहा है, यह प्रॉपर दिन है, लेकिन इस दिल में भी आपको थल्का-हल्का काले रंग की फिलिंग प्रतीत हो रही है, वो काले रंग की क्यों प पावर प्लांट और वो बहुत सारा गैशे से मिशन कर रहा हो, NO2, SO2 बहुत छोड़ रहा हो, तो वहाँ बहुत सारे स्मोक पार्टिकल होंगे, अब होता यह है, कि आपको पता है कि कंडनसेशन के लिए, अगर डिव पॉइंट पे आ गई है हवा, saturation उसका हो गया है, और वो moisture छोड़ने को तयार है, तो moisture छोड़ेगी या तो dew के form में छोड़ेगी, या अगर उसको surface मिल जाए, कोई air पे तो उस पे टंग जाएगी, तो या तो dust particle पे टंगेगी, तो आपका fog mist बनेगी, और अगर dust particle पे नहीं टंग पाती है, और उसको smoke particle मिल जाते हैं, अब ये dust particle भी एक प्रकार के स्मॉआब, वैसे तो हमारे body के थूँ, हमारे nostrils के थूँ, हर सेकेंड लाखों के dust particles क्रॉस हो रहें, जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही, जोगी dangerous होता है, वो एक अलग चीज है, अब इस smoke के particle के उपर, अगर moisture बैठ गया, तो अब यहाँ पे आपको वो जो moisture तैरता हो, दिखेगा atmosphere में, वो काला होगा, और इस काले moisture को आप smoke बोलते हो, तो अगर हवा में, ये water droplets तंगी हुई मिल जाती है, और ये water droplets तो देखो हवा में हैं, dew point पे पहुँचा, और उसी particular हवा में बहुत ज़्यदर smoke है, कोई बहुत ही industrialized लाका है, पास का कोई power plant है, जो बहुत सारी smoke एमिट कर रहा है, तो उस smoke के उपर टंग जाएगा, वो water droplets, और काले रंग क्या आपको प्रतीत होगा, जैसा कि इस photo में आपको प्रतीत हो रहा, तो this is basically smoke, कभी-कभी तो smoke इतना dangerous हो जाता है, कि दिखना ही बंद हो जाता है, तो वो depend करता है कि कितना pollution level है, तो दिन के समय पे भी आपको शाम या काला-काला जैसा प्रतीत होने लगेगा, अगर smoke है atmosphere में, smoke की condition क्या है, कि बहुत जादा अगर pollution है, smoke present है, और उसी समय पे वहाँ temperature गिर गया, due point पे पहुंच गया, तो smoke बन जाएगा, smoke ना होता, तो शायद वहाँ पे fog बनता, लेकिन अब fog नहीं, अब smoke बनेगा, मतलब की overall, ये वाली जो particular photo है न आपकी, ये वाली, सुरी ये नहीं, ये वाली, इसको काला कर दो, तो आपको smoke हो जाएगा, लेकिन अब ये तो बिल्कुल natural अच्छी सी जगा दिख रही है, यहाँ ज़्यादा pollution नहीं होगा, अब तो खेर पाड़ों में बहुत pollution पहुंच रहा है, pollution ज़्यादा कर दोगे किसी जगा पे, तो वही जो fog है, वो smoke में बदल जाएगा, pollution कमें तो वो fog आपको सोहावना लगेगा, वही pollution हो गया, तो वही smog आपके नाक में गुजगुज के, आपके घरवालों को, बच्चों को, family members को बीमार करतेगा, ठीक है, तो हमने fog के बारे में पढ़ा, smoke के बारे में पढ़ा, mist के बारे में पढ़ा, dew के बारे में पढ़ा, frost के बारे में पढ़ा, I hope concepts clear है, clouds पे चलते हैं, और अगली वीडियो में types of clouds के बारे में आपको बताऊंगा, thank you for watching friends, I hope आपको चीज़ें समयंज में आ रही हैं, आपने viewpoint लिचे comment box में जरूर दीजेगा, जादा स्थलों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, बनाने में महनत लगती है, तो आपका ये फर्ज बनता है, कि आप वीडियो को जादा स्थलों को तो पहुचाओ, आपसे बस इसती मदद की उम्मीद है, और कुछ करना चाहते हो, तो चॉइन बटन दबा के आप चैनल के में मेंबर भी बन सकते हो, डेली की बैसिस में मैं एडिटूरल की वीडियो में अपने मेंबर्स का नाम लेता हूँ, डेफिनिटली इतना तो मैं करी सकता हूँ, सासा जब प्रिलिंस का एक्जाम हो जाएगा, उसका डेफिनिटली मैं अपने मेंबर्स के लिए कुछ और इनिशेटिव लाँच करने कोशिश करूँगा, तैंक यू फॉर वाचिंग फ्रेंट्स, जादा जाद लों साथ वीडियो शेयर करेंगा, टेक केर, हैव अग्रेट डे, गुडबाए,